इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि cluster sampling technique क्या होती है और किस तरीके से ये work करती है तिक है cluster sampling again एक sampling technique ही ही है जिसमें हम क्या करते हैं entire population को कुछ clusters में divide करते हैं यानि कुछ groups में divide करते हैं कई बार ये population by default इस तरीके से होती है कि वो हमें clusters के अंदर मिल जाती है तो ऐसे case में हम क्या करते हैं इन सभी clusters में से कुछ clusters randomly select करते हैं अब ये बन जाता है हमारे पास clusters का subset इसके बाद ये जो कुछ clusters का subset बनाया है इसके उपर हम study perform करते हैं अपना analysis perform करते हैं तो इस तरीके से जो sample select किये जाते हैं उसे ही कहा जाता है cluster sampling technique clear तो एक बार step by step देख लेते हैं कि ये किस तरीके से work करता है सबसे पहला step कि हम पूरी population को कुछ clusters में divide करते हैं बट ये जो clusters होने चाहिए ये distinct होने चाहिए overlapping नहीं होने चाहिए यानि ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी चीज को आप इस वाले cluster में भी काउंट कर रहे हैं और दूसे cluster में भी काउंट कर रहे हैं ऐसा नहीं होना चाहिए यानि clusters या group एक दूसे के ओपर overlapping नहीं होने चाहिए जब यह first step complete हो जाता है इसके बाद आता है randomly select clusters यानि यह जो different clusters हैं इसमेंसे हम कुछ clusters randomly select करेंगे इन्हें हम कहेंगे subset of all clusters ठीक है इसके बाद आता है step 3 sample within selected clusters एक बार हमें in clusters का subset मिल गया अब हमें क्या करना है अब हम इनसे data या observation सभी element की collect करते हैं ठीक है data collect होने के बाद fourth step आता है analysis after collecting data all from elements with the chosen clusters अब statistical analysis हम इनके ओपर perform करते हैं और उसके बाद एक conclusion entire population के बारे में draw करते हैं अब बात कर लेते हैं कि इस तरीकी की technique कब हमें यूज करने चाहिए या कब यह useful रहती है देखें जब population बहुत बड़े area में spread out है यानि value हुई है तब आप इसका use कर सकते हैं या फिर जब population बहुत बड़ी है और इतना time नहीं है कि हरी एक data को include किया रहा सके third कई बार cost इतनी ज़्यादा हो सकती है कि जो हमारी study की cost से काफे ज़्यादा हो जितना हम spend नहीं करना चाहते तो उस case में भी हम इस technique का use कर सकते हैं I hope कि cluster sampling technique क्या होती है किस तरीके से work करती है और कब हमें इसका use करना चाहिए या आपको clear हुआ होगा इस वीडियो में इतना ही next वीडियो में फिर मिलते हैं all the best keep watching